virat kohli के फैन हुए babar azam।
फिर pakistan में क्यों मचा मातम?
pakistan को हराकर bharat ने मचाया धमाल।
और सिग्नेचर वाली टी शर्ट पर pakistan में मच गया बवाल।
होगी सब पर बात, तो शुरू करते हैं।
मुद्दे की बात हमारे साथ। एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है मुद्दे की बात हमारे साथ में। मैं हूं सपना, मेरे साथ है मेरे सहयोगी अदीप। हाल ही में हुए इंडिया pakistan के मैच में इंडिया को बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल हुई। cricket में इंडिया ने pakistan को हराया और जीत हासिल की। तो वहीं दूसरी ओर pakistan का मायूस होना तो लाजमी था क्योंकि इंडिया जीत गई। पर इस मायूसी के साथ-साथ pakistan को एक और मायूसी हुई, उसके बारे में कुछ बताइए।
सपना, जबरदस्त मुकाबला था, जबरदस्त मैच था। मैच देख करके लग रहा था कि इंडिया की तो बल्ले बल्ले है ही, और हमेशा से भारतीय टीम ने कमाल का प्रदर्शन किया है pakistan के खिलाफ। इस बार भी हम सबको पता था कि जीत भारतीय टीम की ही होगी। हालांकि पाकिस्तानी जो समर्थक थे उनको लगता था शायद कोई चमत्कार हो जाए, शायद कुछ ऐसा कुछ हो जाए कि जो पहले कभी नहीं हुआ, क्योंकि इसके पहले कभी pakistan ने वनडे विश्व कप में bharat को नहीं हराया है।
और वो जीत जाए,
हमको तो पता था कि इंडिया फिर भी जीतेगा, पर pakistan के जो पुराने खिलाड़ी हैं, जो pakistan के समर्थक हैं, वो लोग कहीं ना कहीं आस लगाए थे कि pakistan शायद इस मुकाबले में कहीं ना कहीं टक्कर दे पाएगा कुछ। पर हुआ क्या, bharat ने एक तरफा जीत हासिल करी, बड़ी जीत हासिल करी।
बहुत बड़ी जीत हासिल,
तो पाकिस्तानी समर्थकों को बहुत जोर का झटका लगा, जो उनके cricket को पसंद करते हैं pakistan में जो हैं, उनके जो पुराने एक बड़े खिलाड़ी हैं, उनको भी एक झटका लगा। पर उसके बाद में हुआ ये, जब ये पूरा मुकाबला हो गया, शानदार विजुअल से देखने को मिले। क्यों? क्योंकि bharat के स्टार बल्लेबाज virat kohli और pakistan cricket टीम के कप्तान babar azam दोनों मिलते हैं मैच के बाद। ग्राउंड में ही ये सब होता है, जिसमें देखा जाता है कि babar azam virat kohli से उनका टी शर्ट ले रहे हैं और उसे टी शर्ट में virat kohli अपनी सिग्नेचर करते हैं। तो एक तरह से babar azam प्रशंसक है virat kohli के, उनको बहुत बड़ा खिलाड़ी मानते हैं, उनसे सीखते भी हैं। तो ये उनके लिए बहुत अच्छा पल था। जब ये तस्वीरें पूरे सोशल मीडिया में आई तो काफी इसको लोगों ने पसंद किया कि देखिए एक दूसरे के प्रति कितना सम्मान है।
प्रेम है।
पर pakistan के एक खिलाड़ी हैं wasim akram, pakistan के पुराने कप्तान रहे हैं, पहले एक बहुत बड़े गेंदबाज रहे हैं। उनको ये भाईचारा, उनको ये जो दोनों के बीच में एक सम्मान का भाव है, पसंद नहीं आया और उन्होंने अपनी ही pakistan टीम के कप्तान को लताड़ लगा दी, मैं कहूं डांट दिया।
पर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? मतलब पाकिस्तानियों में इतनी नफरत क्यों है?
हम्म
क्या उनको ये दोस्ती का हाथ मंजूर नहीं है?
जी, तो उन्होंने कहा, wasim akram ने क्या कहा आप सुनिए।
ऐसा?
उन्होंने कहा कि अगर अपने चाचा के बेटे के लिए तुमको virat kohli की टी शर्ट लाना ही था तो ड्रेसिंग रूम में जाकर के आप ले लेते। आप मैच हारे, करारा मैच हारे, पूरे pakistan की उम्मीद टूट गई और आप वहां पर ये सब कर रहे हैं। तो ये बात है। अब आपने कहा कि नफरत क्यों, देखिए झटका तो लगेगा ही लगेगा।
हाँ,
wasim akram को भी यह है ना कि हम भी तो कभी bharat को विश्व कप में नहीं हरा पाए, उम्मीद कर रहे थे कि babar azam की टीम हरा देगी, पर वसीम अकरम को कहीं ना कहीं ये समझना पड़ेगा और उनको शायद मुझे लगता है कागज में टीम दोनों को देखना आंकना चाहिए कि pakistan टीम कहां और हिंदुस्तान टीम कहां पर है। virat kohli, Rohit Sharma जैसे बल्लेबाज जिस टीम के पास में हो, क्या कोई टीम उसका मुकाबला कर सकती है? आप pakistan की गेंदबाजी देखिए, किस तरह से बल्लेबाजों ने, भारतीय बल्लेबाजों ने धो करके रख दिया, 30 ओवर में मुकाबला खत्म कर दिया। एक टाइम पर लग रहा था कि pakistan के बल्लेबाज अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, 300 का आंकड़ा पार कर जाएंगे, 155 रन पर 2 विकेट थे मात्र सपना। तब लग रहा था कि pakistan टीम शायद अच्छा रन बनाएगी, मैच तगड़ा होगा। फिर भारतीय गेंदबाजों ने जलवा बिखेरा और पाकिस्तानी बल्लेबाज घुटने टेक कर बैठ गए। पूरी की पूरी टीम 200 का आंकड़ा नहीं बना पाई। तो इसलिए वसीम अकरम को एक झटका लगा है। और जब वो देखते हैं कि उनके प्लेयर को यहां पर भी देखिए ना, हमने किस, कितनी सारी फैसिलिटीज दी है, हम हर खिलाड़ी का सम्मान करते हैं। पूरी दुनिया भर से जितने खिलाड़ी आए हैं आज bharat में किसी को भी कुछ भी कमी महसूस नहीं हो रही है।
सम्मान कर।
bharat की अपनी ताकत है, अतिथि देवो भव यहां पर है, बिल्कुल सभी लोगों को सम्मान मिलता है।
अतिथि देवो भवा तो यहाँ का है ही मोटो। हम्म।
pakistan के पास में ये सब चीजें हैं नहीं। आज की तारीख में कोई pakistan में cricket जाकर खेलने के लिए तैयार नहीं है, ये हालत है। मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं।
पर ऐसा क्यों अदीब? जैसे कि हम कभी यहाँ इंडिया की बात करें तो यहाँ पर जो अपने खिलाड़ी हैं उन्हें हम कितने सम्मान की नजरों से देखते हैं, pakistan क्यों नहीं देखते इस सम्मान की नजरों से?
हम्म, बिल्कुल।
मतलब इतनी ईर्ष्याई क्यों है, किस बात की है?
हम्म, देखिए हमारे यहाँ जो cricket है ना वो बहुत बड़ा है। pakistan में भी cricket बहुत बड़ा है, बांग्लादेश में भी बहुत बड़ा है, श्रीलंका में भी बहुत बड़ा है। एशियन कंट्रीज आप देखेंगे cricket बहुत बड़ा है। हमारे जो यहाँ पर लोग हैं, हम क्रिकेटर्स को बहुत सम्मान भी देते हैं और हमारे खिलाड़ी काम भी वैसा करते हैं। हमने विश्व कप जीता है 50 ओवर का, हमने टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है, हमने चैंपियंस ट्रॉफी जीती है, हम टेस्ट में नंबर 1, हाल ही में हम टेस्ट, टी ट्वेंटी और टेस्ट cricket में नंबर 1 बन गए फिर से, तीनों में, तीनों फॉर्मेट में। ये हमारी ताकत है, इसलिए हमारे खिलाड़ियों को उतना सम्मान मिलता है। बीसीसीआई सबसे अमीर बोर्ड है, cricket बोर्ड। आपको मैं एक बात बताता हूं कि अभी हाल ही में एशिया कप हुआ, ये पूरा एशिया कप पहले pakistan में होना था, पर क्योंकि हमारी इंडियन टीम वहां पर नहीं जाती, जो कि साफ है, कई हमारे विवाद है, इसलिए इंडियन टीम pakistan नहीं जाती और कई सारी टीम नहीं जाती, क्योंकि वहां पर एक घटना ऐसी हो गई थी, एक बार श्रीलंका की टीम cricket खेलने pakistan पहुंची थी, तब आतंकवादियों ने उन पर हमला कर दिया, उसके बाद से कई सारी टीमों ने जाना बंद कर दिया।
हाँ।
pakistan में एशिया कप होना था, बीसीसीआई का पावर देखिए कि एशिया कप पूरा pakistan में नहीं हुआ बल्कि दूसरे देशों में शिफ्ट करवा दिया गया। तो pakistan के खिलाड़ियों को उतना सम्मान नहीं मिलता वहां पर। तो अगर आप हार जाएं तो टीवी फूटती है, टीवी फूटी उस दिन, कई सारे लोगों ने घर से उठा करके टीवी फोड़ दी अपने, जब pakistan हारी।
अरे
अपने ही खिलाड़ियों को वो एक मैच हार जाते हैं, अपने ही खिलाड़ियों को वो भद्दे भद्दे कमेंट लिखने शुरू कर देते हैं। तो ये हाल है। मैं बताता हूं, जो पाकिस्तानी खिलाड़ियों को खुशी आज bharat में हो रही होगी वो pakistan पहुंचकर नहीं होगी। ये हाल है पाकिस्तानी खिलाड़ियों के वहां पर। तो जो कि मुझे लगता है कि cricket, cricket को cricket के तौर पर रहना चाहिए। और अगर आप हारे हैं तो हारे, स्वीकार करिए, टीम को मजबूत बनाइए, फिर आइए, अच्छा खेलिए, फिर भी आप हारेंगे, क्योंकि मौजूदा स्थिति में भारतीय टीम सबसे ऊपर है और पाकिस्तान टीम को बहुत काम करना पड़ेगा अपने ऊपर, तब जाकर के bharat पे आप bharat की बराबरी तो नहीं कर पाएंगे, आसपास कहीं ना कहीं पहुंचने की उम्मीद है।
ठीक है, स्वीकार कीजिए। <laughs>
सपना एक और बात आपको बताऊं, babar azam virat kohli की बात मैं करता हूं।
हम्म।
pakistan में भी virat kohli के लाखों प्रशंसक हैं, लाखों।
क्यों ना हो।
वहां पर अक्सर उनके खिलाड़ी babar azam को virat kohli को कंपेयर करते रहते हैं। अगर बाबर एक शतक मार देगा तो वहां पर हल्ला मचाएगी मीडिया, क्या babar azam virat kohli के बराबर पहुंच गए? क्या babar azam virat kohli का रिकॉर्ड तोड़ देंगे? क्या babar azam virat kohli के से भी बड़े बल्लेबाज हैं? जवाब उनको उन्हीं की जनता दे देती है। उनकी पब्लिक से पूछी, वो कहते हैं बाबर virat kohli के आसपास भी नहीं लगते, जो कि सही बात है। बाबर नया नया खिलाड़ी है, बहुत कुछ सीखने की जरूरत है और वही चीज ग्राउंड में दिख गई जब babar azam ने खुद ने जाहिर कर दिया कि वो भी virat kohli के कितने बड़े प्रशंसक है, फैन है और दोनों एक दूसरे का सम्मान करते हैं।
हाँ, फैन है।
तो यह है, तो यह है मुद्दे की बात। और cricket को cricket की तरह लेकर के हार pakistan को अपनी स्वीकार करना चाहिए। खैर, आज की बात में इतना ही, और अगला विषय क्या होगा, अगर आपको भी कोई विषय है आपके पास जिस पर आप चाहते हैं कि चर्चा होनी चाहिए, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से जुड़ा हो, तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। और ये शो आपको कैसा लगा, आज की चर्चा कैसी लगी, इसको भी कमेंट करें। अगर आप फेसबुक में हमको देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें, और अगर यूट्यूब में देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहें dakhal news।
आप देख रहे हैं dakhal news।